Tuesday Technical Talk में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है RSI Divergence. अब आरएसआई के बारे में क्या बताऊँ, आप कितने भी वीडियो करूँ कम है, और आपने मेरे के बहुत सारे आरएसआई वीडियोस पहले देखे होंगे, father son, grandfather father son, reverse divergence, divergence, range shift, loud moves, ये मतलब आरएसआई मतलब मेरे लाइफ का बेस है और मैं इसी को लास्ट पंद्रह साल से रिसर्च करते आ रहा हूँ। और उसके अंदर और भी चीज़ें मिलती है, जैसे हमारी ट्रेडिंग जो होती है short term, medium term, long term, option, सब आरएसआई पे बेस्ड है। तो अब आज एक आरएसआई जो डाइवर्जेंस है जिसके बारे में मैं कुछ आपको और क्लैरिटी दिखाना चाहूँगा कि खाली डाइवर्जेंस देख लिया तो प्रॉब्लम होगा, लेकिन सही तरीके से देखा तो आप उसको अच्छे से ट्रेड कर सकते हो। तो डाइवर्जेंस पहले मतलब क्या होता है? जब डाइवर्जेंस में क्या होता है कि जब भाव price makes a new high, मतलब मार्केट नया हाई बना रहा है, बट आरएसआई नया हाई नहीं बनाता है। मतलब क्या हुआ कि स्पीड कम हो गया। आरएसआई क्या है? स्पीड। ए और ए, इसमें बी हायर है, यहाँ पे बी लोअर है, मतलब मैं आगे तो जा रहा हूं या मैं ऊपर तो जा रहा हूं, लेकिन मेरा स्पीड कम हो रहा है। जब जैसे समझो कि आप हाईवे पे जा रहे हो और हाईवे पे जा रहे हो, आपको सडनली लगता है कि मुझे यू टर्न लेना है, मेरा टर्न तो पीछे चला गया, तो पहले आप गाड़ी को स्लो करोगे और फिर टर्न मारोगे। वैसे ही डाइवर्जेंस आपको बता रहा है कि गाड़ी स्लो हो रही है और उसके बाद टर्न मारेगी, मतलब नीचे की तरफ। So this is the concept of divergence. But ये कंफर्मेशन बहुत जरूरी है, राइट? कंफर्मेशन नहीं आया तो डाइवर्जेंस के ऊपर डाइवर्जेंस के ऊपर डाइवर्जेंस, तीन चार पांच डाइवर्जेंस भी आ सकते हैं और आपको लगेगा गाड़ी टर्न क्यों नहीं मार रही है। और ये सब गलतियां मैंने बहुत बार की, अगर आपने भी की है तो मुझे बताइए चैट बॉक्स में कि जब खाली डाइवर्जेंस देख के अगर आपने लॉस किया है तो। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। ये जो इसको बोलते हैं bearish divergence. Bearish divergence will appear, up trend में बेरिश डाइवर्जेंस दिखेगा, मतलब हम कॉन्ट्रा ट्रेड कर रहे हैं, right? Let's look at the reverse of it. जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होता है तो मार्क प्राइस ने नया लो बनाया, बी ए से बी लोअर है, बट आरएसआई ने हायर बॉटम बनाया, मतलब अब नीचे जाने का जो स्पीड है वो कम हो गया है, मतलब यहां से वो यू टर्न मार के ऊपर जा सकता है। तो this is called bullish divergence and it will appear in a up trend, right? अब कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि हमको पूरी तरह से समझ में आ जाए। और let's talk about bearish divergence. अब यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो डाइवर्जेंस है यहाँ पे बहुत ही छोटा है, तीन बार का डाइवर्जेंस है। ये जो लास्ट व्हाइट कैंडल है उसके बीच में तीनों बार के बाद डाइवर्जेंस है, इसको बोलते हैं थ्री बार डाइवर्जेंस। और मेरे हिसाब से जितने कम बार्स होंगे, कम से कम तीन ही हो सकते हैं, और तीन, फाइव, सेवन, टेन, ये जितने कम बार्स होंगे उतना डाइवर्जेंस पावरफुल होता है। कभी-कभी हमको डाइवर्जेंस दिखेगा पचास बार के दूर, मतलब एक इधर है एक उधर है, तो वो कुछ पावरफुल नहीं है, उसमें कुछ मजा नहीं है, right? So let look at this another three bar divergence, four five bar divergence. उसके बाद जो फॉल आता है, मतलब ये गाड़ी इधर यहाँ पे यू टर्न मारने के लिए plus candlestick confirmation, plus Bollinger band, plus RSI range shift intraday charts पे, और वॉल्यूम कंफर्मेशन, ये सब अब एक, एक दूसरे को ऑटोमेटिकली कॉम्प्लीमेंट करेंगे। सो, जितने कम बार्स होंगे उतना स्ट्रॉन्ग डाइवर्जेंस होगा। ये चीज़ आप नोट कर लो, ये नगेट है आपके लिए। और यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे कुछ है नाइन बार डाइवर्जेंस, ये मार्केट यहाँ ए पॉइंट, फिर नया high B point, but RSI का बी पॉइंट लोअर है, मतलब मोमेंटम कम हो गया, स्पीड कम हो गया, यू टर्न मारना है और ये यू टर्न नीचे की तरफ मारता है। अब और एक चीज दिखाता हूं, जब डाइवर्जेंस होता है और ट्रेड कंफर्म होता है तो उसका जो टारगेट है वो दोनों के बीच में जो लो है, ए और बी के बीच में जो लो है वो मेरा टारगेट है, वो टारगेट से प्ले करना है। मतलब यहां से मैं शॉर्ट करूंगा, ऊपर मेरा स्टॉप लॉस और यहाँ पे मेरा टारगेट, तो इतना छोटा स्टॉप लॉस इतना बड़ा टारगेट। अगर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो एक one is to three, one is to five ऐसा बैठता है तो ही करना है, नहीं तो डाइवर्जेंस को छोड़ दो। अब यही चीज आप डाइवर्जेंस को फाइव मिनट चार्ट पे, पंद्रह मिनट पे चार्ट के, hourly chart, daily chart, weekly chart, monthly chart, सब पे दिखता है। अब कभी-कभी मंथली चार्ट पे आप देखोगे थ्री बार डाइवर्जेंस है, मतलब वो टॉप हो गया उसका, वो मार्केट नीचे आएगा। मंथली पे आया मतलब एक महीने दो महीने तक नीचे आएगा, मतलब उसमें बड़ा करेक्शन हो सकता है। अब डेली चार्ट पे डाइवर्जेंस दिखा मतलब छोटा करेक्शन होगा, ये और अपना और डीप में जा सकते हैं, right. So that's way we look at bullish bearish divergence in an up trend. अब उल्टा देखते हैं, नीचे के ट्रेंड में बुलिश डाइवर्जेंस देखते हैं, तो उसमें क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पे वापस थ्री बार डाइवर्जेंस, बहुत ही powerful, three bar divergence very powerful, और ये बहुत बड़ा कैंडल कंफर्मेशन और वहां से बड़ा ट्रेंड कन्वर्ट हो गया। मतलब ये जो डाइवर्जेंस दिखता है और उसके वो भी एकदम बॉटम पे दिखता है, और उसके साथ अगर वॉल्यूम कंफर्मेशन है और वॉलेटिलिटी डाइवर्जेंस भी है, वॉलेटिलिटी डाइवर्जेंस मतलब बॉलिंजर बैंड पे, वो भी मैंने एक वीडियो बनाया, अगर आप देख सकते हो तो। सो डबल कंफर्मेशन हो जाता है। यहाँ पे एट बार डाइवर्जेंस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो दोनों लो के बीच में जो डिस्टेंस है उसको नंबर ऑफ बार्स बोलते हैं, और ये हायर है ये लोअर है, मतलब ए और बी में फर्क है। यहाँ से कंफर्मेशन, एक टारगेट आ गया, फिर जैसे ही और जाता है उसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। तो ये वीकली चार्ट पे है, वीकली पे मतलब आपको टारगेट बहुत अच्छा मिलेगा और अच्छा ट्रेड मिल सकता है जो पोजिशनल हो सकता है, right. So this very very powerful in the market. यहाँ पे भी it's ten bar divergence, double bottom, double bottom और लोअर बॉटम इनफैक्ट। यहाँ पे कैंडलस्टिक भी दिख रहे हैं, आपको दिख रहा है कैंडलस्टिक के ऊपर अलग से एपिसोड्स है मेरे, तो आप वो भी देख सकते हो। तो यहाँ पे कैंडलस्टिक कंफर्मेशन, डाइवर्जेंस और ये ट्रेड पकड़ना है। अब इसको जितना प्रैक्टिस करोगे, जितना जल्दी देख, रोज के सौ चार्ट देखो, मैं हमेशा बताता हूँ अगर आपको अच्छा ट्रेडर बनना है, अच्छा एनालिस्ट बनना है, और जितना एज एज समझो कि आप मेरे वन ईयर स्टूडेंट हो और ट्रेडर इन मी स्टूडेंट हो आपको, और मैंने आपको डाइवर्जेंस सिखाया, मतलब अभी आपका काम क्या है, सौ बुलिश डाइवर्जेंस, सौ बेरिश डाइवर्जेंस ढूंढ के रखो और उसको प्रैक्टिस करो। मतलब एक बार आपने सौ सौ निकाले ना, तभी आपका जो आई ब्रेन कोऑर्डिनेशन है वो ठीक हो जाएगा, फिर आप तुरंत स्पॉट कर सकते हो अरे यहाँ पे डाइवर्जेंस है, अभी आपको ढूंढना पड़ेगा कि कहाँ है, right. So that's how it works. यहाँ पे देखो बुलिश डाइवर्जेंस और यहाँ पे मल्टीपल डाइवर्जेंस सब जगह पे दिखेंगे। तो ये डाइवर्जेंस है, वैसे ही बुलिश और बेरिश डाइवर्जेंस होते हैं, वैसे एक रिवर्स डाइवर्जेंस भी होता है और उसमें positive reverse divergence, negative reverse divergence होता है, जिसको बोलते हैं पीआरडी एनआरडी। उसका बहुत ही एक बढ़िया वीडियो है, ऑलमोस्ट 45 मिनट्स का है, वो बहुत टाइम पहले किया था, इंग्लिश चैनल पे है, उसको आप नीचे मैं लिंक लगा दूंगा, आप देख सकते हो, ढूंढ सकते हो रिवर्स डाइवर्जेंस, उससे आपको और भी क्लैरिटी मिलेगा। सो डाइवर्जेंस और रिवर्स डाइवर्जेंस ये दोनों को अगर अच्छे से समझ लिया तो आपको ट्रेंड फॉलोइंग, मतलब रिवर्स डाइवर्जेंस ट्रेंड फॉलोइंग करता है और नॉर्मल डाइवर्जेंस कॉन्ट्रा ट्रेड करता है। ये दोनों अगर अच्छे से समझ लिए, मतलब आपने आरएसआई में एक 20% 15% समझ लिया है। और भी बहुत कुछ है, जैसे रेंज शिफ्ट है और 5 स्टार 7 स्टार ट्रेड है, ग्रैंडफादर फादर सन है। सो आरएसआई तो जितना बोले बत-, मैंने बताया, जितना बताओ उतना कम है। और भी वीडियोस बनाऊंगा मैं आरएसआई पे। अगर आपको ये वीडियो में अच्छा लगा और आपको लगा कि डाइवर्जेंस समझ में आया है, इसको आप अच्छे से ट्रेड कर सकते हो, तो ज़रूर इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपको लगता है कि आपको ऑप्शंस ट्रेड करना है और वो भी विदाउट ग्रीक्स बट ऑप्शन करना है आरएसआई के बेसिस पे, तो नीचे ओपीएल जो अभी शुरू हो रहा है या शुरू हो चुका होगा जब तक आप वीडियो देखोगे, और अगर कोई भी राउंड में आपको पार्टिसिपेट करना है, जैसे qualifying round, pre qualifying round, option Premier League, option match three, तो आप नीचे लिंक पे क्लिक करके देख सकते हो और प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो। और नहीं भी कर रहे हो तो ये वीडियोस देखोगे, इससे आपका बहुत कुछ क्लैरिटी मिलेगा, बहुत बेसिक स्ट्रांग हो जाएगा। और ये सारे ट्यूसडे Technical Talks को आप फिर से देखो, 2 बार देखो, 3 बार देखो, इंग्लिश चैनल पे इंग्लिश में देखो, हिंदी पे हिंदी में देखो, बट एक बेस स्ट्रॉन्ग कर लो, राइट। एक बार बराबर से पकड़ में आ जाएगा ना सीख ये सब, देन ट्रेडिंग आसान हो जाएगा, राइट। सो अब मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए good luck and good trading.